सब्सक्राइब कीजिए रेवन राइट को और बेल आइकन को दबाईए सबसे पहले मोटो वीडियो देखने के लिए तो यह है Pulsar 150 CC 2018 model with twin disc यहां गाईज यह है Pulsar 150 with twin disc तो गाईज फाइनली बज आज ने अपने Pulsar 150 में twin disc का एडिशन कर दिया है जो के मेरे ख्याल से काफी जादा एफिशेंट है ब्रेकिंग के लिए और साथ ही साथ मैं बताता चलो किस बाइक में जो फ्रेम है वो पूरी की पूरी Pulsar 180 की फ्रेम है छियांगाईज इस बाइक के फ्रेम्ट फोग 37 mm के हो चुके है और गाईज इस बाइक के जो ग्राब रेल है वो भी स्पलिट हो चुकी है और साथ ही साथ और सीटिंग भी जो है वो अब सिंगल सीट headphones वो अब टोटली पॉलसर 180 की तरह स्प्लिट सीट हो चुकी है और गाइज यह बाइक अब जादा कम्यूटर फ्रेंडली नहीं रही मेकैनिकली इस बाइक में किसी तरह की भी कोई चेंजिस नहीं है यह बाइक 149 CC सिंगल सिलेंडर 4 स्टोक 2 वाल टून स्पार्क DTSI इंजिन के साथ आती है जिसकी पावर 14 PS at the rate 8000 RPM और 13.4 Nm of torque at the rate 6000 RPM पे मिलती है तो गाइज आज ने अपने इस बाइक में जो सबसे बड़ा चेंज किया है वो रेर डिस्क के अडिशन और इस बाइक की जो पूरी फ्रेम है जियां गाइस वो 180 की डाल दी है तो गाइस इस बाइक के बारे में और जादा कुछ बताने के लिए है नहीं ये बाइक जैसे ही अवैलेबल होती है मैं इसका वाकराउंड बनाने की पूरी कोशिश करूँगा तो गाइस अगर ये इन्फरमेशन आप लोगों को अच्छा लागा हो फॉलसर 150 2018 से रिलेटेड तो इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेर करिए और इसी तरह के और बाइक से रिलेटेड इन्फरमेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल रेवन रैट को सब्सक्राइब करिए तब तक के लिए लिफ्ट प्री, राइड हार्ड और अल्वेज गयर अब